हेलो एवरीवन, ये देखिए दोस्तों, आपके सामने ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, इस स्ट्रक्चर का नाम है room heater. इस room heater में, इस room heater में जो है ये जो तार दिखाई दे रहा है दोस्तों आपको, इस तार को बोला जाता है नाइक्रोम का तार। जी हाँ, इसमें जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो ये उसकी गर्माहट से जल उठता है और जब जलता है तो इसमें जो है करंट आता है और जब करंट आता है तो ये हीट प्रोवाइड करता है और जब हीट प्रोवाइड करता है तो उससे कमरे का जो रूम टेम्परेचर है वो राइज कर जाता है, मतलब कि बढ़ जाता है। तो आपको इस वीडियो में ये जानकारी प्राप्त हो गई कि हीटर का जो तार होता है वो नाइक्रोम का बना हुआ होता है और ये इलेक्ट्रिसिटी के ज़रिए चलता है। और इसमें दोस्तों एक एवरेज room heater का जो वॉट कैपेसिटी होता है वो 1500 वॉट का होता है, मतलब एक एवरेज हीटर जो होता है वो डेढ़ हज़ार वॉट का होता है। तो I hope आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। तो आपको एक जानकारी और मैं देना चाहूँगी दोस्तों, सर्दियों के मौसम में जब आप हीटर चलाते हैं तो हीटर को सारी रात ऑन करके और कमरा बंद करके नहीं सोना चाहिए। इससे ऑक्सीजन जो है कमरे की ख़त्म हो जाती है और इससे इंसान की मृत्यु भी हो सकती है। So I hope you like this video and enjoy all the moments of in a winter season and have a good winter to all of you. Thanks for watching my videos, my lovely audience.